Hello and welcome to Achievers Hive dear learners of IGNOU MA Psychology. Paper चल रहा है MPC 001 और जिसके सेकंड ब्लॉक पर अब हम आ चुके हैं। आज सेकंड ब्लॉक के unit 1 को हम कंप्लीट करने वाले हैं। आज का वीडियो हमारा फिफ्टींथ वीडियो है जिसे आप थंबनेल में ऑलरेडी देख चुके हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो majorly PAS model of intelligence रहेगा। एक ही टॉपिक है क्योंकि ये बड़ा टॉपिक है और एग्जामिनेशन में लॉन्ग में पूछा जाता है, 10 मार्कर में अकेला सेक्शन ए में क्वेश्चन आ जाता है। तो आज के वीडियो की हम शुरुआत करेंगे। अभी आप देख रहे हैं कि, अ, मैं आपको यहाँ की बुक से वैसे पढ़ा रही हूँ, आपका जो सिलेबस है वो यहाँ से फॉलो कर रही हूँ, लेकिन इस टॉपिक को और अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए मैंने यहाँ से कुछ नोट्स ओपन किए हैं, अ, जिसमें कि pass model ऑफ इंटेलिजेंस को हम समझेंगे कि ये मॉडल क्या है। ये जो नोट्स आप देख रहे हैं इस समय स्क्रीन पर, ये बहुत सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में है। तो यहाँ से पहले कनेक्ट करते हुए मैं आपको आपके डिफिकल्ट वाली बुक की तरफ लेकर आऊंगी। डिफिकल्ट इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि जब आपने पहले साइकोलॉजी नहीं पढ़ी होती है तो काफी टर्मिनोलॉजी आपको डिफिकल्ट लगती है। तो मेरी पूरी कोशिश ये है वीडियोस के थ्रू कि मैं उनको सिंपलेस्ट वर्ड में एक्सप्लेन कर सकूं। और मुझे बहुत ज्यादा खुशी है कि आप लोग इन सारी चीजों पे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं, बहुत अच्छा रिएक्शन दे रहे हैं, आपके कॉमेंट्स आते रहते हैं और मुझे वो बहुत मोटिवेट करते हैं। तो प्लीज इसी तरीके से अपना प्यार बनाए रखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे telegram group को भी ज्वाइन कर लीजिए जो हमने सिर्फ MAPC 1st year students के लिए बनाया है और इसलिए बनाया है कि वहां पर आपकी स्टडीज को अच्छे से कंडक्ट कराया जा सके। तो चलिए आज की वीडियो की हम शुरुआत करते हैं जिसमें हम बात करेंगे pass model की। एक बार इसी, इसी वाले पीडीएफ से मैं आपको यानी कि आपकी बुक से एक बार दिखा दूं कि हम क्या पढ़ने वाले हैं। वैसे इससे पहले तक हम ये सारा कुछ पार्ट यहाँ पे कवर कर चुके हैं जो अभी हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था, जितनी भी चीजें यहाँ पर हुई थी, ठीक है। अब हम आज शुरुआत करेंगे pass model. पास की एक फुल फॉर्म है जिसको अंडरस्टैंड करेंगे, बहुत जरूरी है इसको फुल फॉर्म को अंडरस्टैंड करना। लेकिन ये दिया किस किसने था, तीन लोगों का नाम इसमें बहुत खास तौर से आता है। जेपी दास जो कि, अ, एक बहुत ही बड़े इंडियन साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने बहुत सारा वर्क किया है फील्ड में, अ, साइकोलॉजी की फील्ड में। तो जेपी दास, जैक नेगलायरी एंड किर्बीज, इन तीन लोगों ने मिलकर इस पास थ्योरी को फॉर्मुलेट किया है और बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजों पर ये बात करते हैं। लेकिन उनके कॉन्सेप्ट पर पहुंचने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि pass model ऑफ इंटेलिजेंस क्या है। ये डेवलप किया था, मैंने आपको बता दिया है कि जैक नेगलायरी, जेपी दास और किर्बी ने मिलकर मॉडल क्रिएट किया था, जो कि इस चीज की बात करता है कि जो भी हमारे कॉग्निटिव प्रोसेसेस होते हैं वो किसी भी इंटेलिजेंट पर्सन के बिहेवियर में कैसे नजर आते हैं। क्योंकि ये मॉडल प्रोसेसिंग पर बेस्ड है, मैं फोकस कर रही हूँ जिस वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ये जो मॉडल है वो प्रोसेसिंग पर बेस्ड है। और प्रोसेसिंग का मतलब क्या होता है कि इंटेलिजेंस को हम जस्ट वर्ड्स में ना डिफाइन करके एक्शन के थ्रू देखें, तब हम कहते हैं कि वो प्रोसेसिंग हो रही है, राइट। प्रोसेसिंग का यहाँ पे ये मतलब है। pass model की अगर हम बात करें तो इसकी फुल फॉर्म हो जाती है प्लानिंग, P for planning, A for attention, S for simultaneous and another S for successive processing. किसी भी सिचुएशन में साइमल्टेनियस या सक्सेसिव में से एक ही प्रोसेसिंग मेजरली होती है और इस कैसे होती है, क्या होती है, सब कुछ पढ़ेंगे। ये फोर इंटर रिलेटेड कॉग्निटिव प्रोसेसेस हैं जो किसी भी इंटेलिजेंट पर्सन के बिहेवियर को देखने के लिए, समझने के लिए जरूरी होते हैं। तो pass model इस चीज की खास तौर से बात करता है। pass model ऑफ इंटेलिजेंस के बारे में कुछ और भी समझेंगे। ये भी सजेस्ट करता है कि intelligent behaviour involves a combination of these four cognitive processes and that different individuals may have different strength and weaknesses in each of these areas. जो चार चीजें हैं ये, जिनको भी और आगे समझेंगे डिटेल में, ये जो चारों, अ, पॉइंट हैं ये हर पर्सन में अलग-अलग डिग्री में वेरी करेंगे। मतलब कोई सिचुएशन आपको बहुत ज्यादा, अ, इवोक कर सकती है, अटेंटिव बना सकती है, कोई सिचुएशन आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं भी होगी। हर पर्सन के लिए चीजें वेरी करती हैं। ये मॉडल जो है वो एजुकेशनल और क्लिनिकल सेटिंग्स में ज्यादा यूज होता है क्योंकि ये कॉग्निटिव असेसमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है। ये ऐसी थ्योरी दी गई थी pass model जो कॉग्निटिव असेसमेंट के लिए काफी ज्यादा यूज होती है और इसी की हेल्प से बाद में कॉग्निटिव असेसमेंट सिस्टम भी बनाया गया, जिसको, जिसके बारे में फर्दर पढ़ेंगे। तो चलिए आते हैं प्लानिंग की तरफ। इसके, अ, चार टर्म्स को पहले समझ लेते हैं। प्लानिंग तो हम सभी जानते हैं। प्लानिंग का मतलब होता है कोई ऐसी, अ, स्ट्रेटेजी को फॉर्मुलेट करना जिसको हम फर्दर एग्जीक्यूट करेंगे, राइट। तो ऐसी कोई स्ट्रेटेजी को प्लान करना जिससे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके या हम जो भी गोल हमारा है, जो भी हम काम करना चाहते हैं, उसके लिए जो स्ट्रेटेजी हम फॉर्मुलेट करते हैं उसे हम प्लानिंग कहते हैं। प्लानिंग तो सिंपल ही है, आप बहुत सारी चीजों की प्लानिंग लाइफ में करते हैं, छोटे मोटे कामों की भी प्लानिंग करते हैं। तो क्यों करते हैं? जिससे आप एक ऑर्डर में चल सके। तो किसी चीज को ऑब्टेन करने के लिए, किसी डिजायर गोल को ऑब्टेन करने के लिए हम प्लानिंग करते हैं और वो प्लानिंग हमारा एक कॉग्निटिव एक्शन होता है। ऑफकोर्स दिमाग ही तो लगाते हैं प्लानिंग करने में हम सबसे ज्यादा। बहुत सारी चीजों को सोचते हैं, किसी भी चीज के प्रोज एंड कॉन्स सोचते हैं, किसी चीज का आउटकम सोचते हैं, कैसे करेंगे ये सब सोचते हैं। तो प्लानिंग एक काफी बड़ा पार्ट होता है और काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। अटेंशन की अगर हम बात करें, ये मॉडल को लिखने के लिए पास, अ, जो टर्मिनोलॉजी बनाई गई है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये इसी सीक्वेंस में चलेंगे कि पहले प्लानिंग होगी फिर अटेंशन अराउजल होगा, नहीं, सबसे पहले अटेंशन और अराउजल ही होता है। तो लेकिन हम पास में जहां पर, क्योंकि उसको to make it very simple PAS word बनाया गया है, तो आप एक एक करके समझ लीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अटेंशन का मतलब होता है कि किसी भी ऐसी एबिलिटी को एक्वायर कर लेना जिसमें हम किसी चीज पर फोकस बना सकें। फोकस होना बहुत जरूरी है। अगर हम फोकस नहीं बना पाएंगे और अटेंशन को सस्टेन नहीं करा पाएंगे तो हम किसी भी सिचुएशन में बहुत देर तक रह नहीं पाएंगे। हमारा उस सिचुएशन के साथ जुड़ा होना बहुत जरूरी है और उसके लिए अटेंटिव होना जरूरी है। जैसे आप इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप बहुत अटेंशन के साथ इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो क्या कंटेंट हम आज की क्लास में पढ़ रहे हैं वो आप अच्छे से परसीव कर पाएंगे। लेकिन अभी आपका माइंड अगर फोन में दूसरे, अ, नोटिफिकेशंस की तरफ जाने लगेगा या कुछ और आप सोचने लगेंगे, किसी और काम के लिए उठ जाएंगे, तो आपका जो अटेंशन है वो डिस्टर्ब हो जाएगा। इसकी वजह से जो आपका एक कॉग्निटिव सिस्टम चल रहा है ना, कि आप चीजों को लर्न कर रहे हैं, अंडरस्टैंड कर रहे हैं, समझ रहे हैं, प्रोसेस चल रहा है, वो प्रोसेस ब्रेक हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे अटेंशन में क्या होता है, सेलेक्टिव फिल्टरिंग होती है, जिससे कि इरेलीवेंट इंफॉर्मेशन को हम हटा सकें। जैसे मैंने अभी आपसे कहा, अगर आपका फोकस बना है तो अभी जो आपके फ्रेंड का इंस्टाग्राम पे नोटिफिकेशन आएगा उस पर आप अभी फोकस नहीं करेंगे, क्योंकि वो इस टाइम पर शायद आपके लिए इंपॉर्टेंट ना हो। अब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बात हो जाए तो वो अलग बात हो गई, लेकिन अदरवाइज आप क्या करेंगे, मैं हमेशा किसी भी ऐसे सिचुएशन की भी बात साथ में कर लेती हूँ जो एक कहना चाहिए ना, एक एंटायरली डिफरेंट सिनेरियो होता है, राइट। तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे कि अटेंशन में हमारा काम भी ये होता है कि हम उसी चीज पर ध्यान दें जो हमारे लिए रेलेवेंट है, क्योंकि किसी काम को जब हम करते हैं तो अननेसेसरी चीजें भी बहुत हमारे आगे पीछे घूमती हैं, तो क्या हमें सब पे ध्यान देना है? नहीं, हमारा अटेंशन सेलेक्टिव होना चाहिए। तो ये अटेंशन यहाँ पे, और ऑफकोर्स अटेंशन भी एक कॉग्निटिव एबिलिटी है, क्योंकि आप अटेंटिव होंगे, अपना माइंड फोकस करेंगे तभी चीजों को कर पाएंगे। फिर आते हैं साइमल्टेनियस। साइमल्टेनियस का मतलब होता है कि एक साथ कई चीजों को करना। अब यहाँ पर आपके दिमाग में क्वेश्चन उठ सकता है कि क्या हम अपने अटेंशन को डिवाइड कर रहे हैं। साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग एक ही चीज के डिफरेंट कंपोनेंट की बात कर रही है। मैं यहाँ पे आपसे ये नहीं कह रही हूँ कि आप वीडियो देखते देखते साथ में फोन पे फ्रेंड से बातें भी कर लीजिए या चैटिंग भी कर लीजिए या अपना कोई दूसरा काम कर लीजिए, ये हमारे साइमल्टेनियस में नहीं आएगा। साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग का मतलब हो गया किसी एक ही टास्क के अंदर दो या दो से ज्यादा डिफरेंट कॉग्निटिव एक्शन को साथ में प्रोसेस करना। जैसे कि आप इसको जब सुन रहे हैं, यहाँ पे आपके सेंसरी इंफॉर्मेशन आप रिसीव कर रहे हैं, तो साथ में मेमोराइज करने की कोशिश भी कर रहे हैं, अंडरस्टैंड भी कर रहे हैं। तो ये साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग है जिस जो कि सभी कॉग्निटिव एक्शंस हैं, है ना। अंडरस्टैंड करना, उसके बाद अपने सेंसरी इनपुट से रिसीव करना, उसके अलावा स्टोर करने की कोशिश करना, मेमोराइज करने की कोशिश करना, रिकॉल करने की कोशिश करना साथ साथ, तो ये सब क्या है, ये साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग है। यहाँ पे हम बहुत सारे मल्टीपल एक्शंस को परफॉर्म करते हैं और ये कॉग्निटिव एक्शन ऑफ कोर्स होता ही है, ठीक है। ये जो नजर आ रहा है इसे आप क्विकली रीड भी कर सकते हैं पॉज करके वीडियो को। अब आते हैं सक्सेसिव। सक्सेसिव का मतलब होता है एक के बाद एक प्रोसेस में करना। सक्सेसिव आपने पढ़ा ही है मैथ्स में, सक्सेसर जो होता है यानी एक के बाद एक आने वाली चीज। इसकी हमें कब जरूरत पड़ती है? जब हमें पता होता है कि हमारा कोई काम एक सिस्टमेटिक वे में चल रहा है और उसके डिफरेंट स्टेप्स हैं जिसमें एक स्टेप के दूसरे के बाद हमें दूसरे को फॉलो करना है, हम वहां ब्रेक नहीं कर सकते। तो ऐसे में सक्सेसिव प्रोसेसिंग को हम फॉलो करते हैं, right. Successive processing refers to the ability to process information in a sequential and ordered manner. एक ऑर्डर्ड वे में हम चलते हैं। यहाँ पे हम इंफॉर्मेशन को एनालाइज करते हैं स्टेप बाय स्टेप वे में और उसके जो इवेंट्स हैं उनके ऑर्डर्स को रिकॉग्नाइज करते हैं कि कैसे करना है और लॉजिकल रीजनिंग लगाते हैं प्रॉब्लम को सॉल्व करने में सक्सेसिव की प्रोसेसिंग में, ठीक है। यहाँ पे हमने चार चीजों को समझा। ये जो कॉग्निटिव असेसमेंट सिस्टम है जिसकी मैं बात कर रही थी, इसको अभी हमें नहीं पढ़ना है, मैं आपको सिर्फ यहीं तक लेकर आई हूँ जिसमें मैंने चार टर्मिनोलॉजी का आपको मीनिंग बता दिया। अब कुछ बड़ी बड़ी बातें हम करेंगे। ये बड़ी बड़ी बातों का क्या मतलब है, क्योंकि अब जो नोट्स अभी आप देख रहे थे वो क्लास ट्वेल्थ के लिए हैं, आपकी जो बुक है वो एमए की है, तो जाहिर सी बात है दोनों के बीच में एक पूरा बीए का तो गैप है ही, यानी इतनी चीजें और धीरे धीरे बढ़कर आई होंगी। तो यहाँ पर आके जो लैंग्वेज है, जो बातें हैं, वो सब एक्सपेंड हो जाती हैं। लेकिन अगर हमने बेसिस समझ लिए तो समझना आसान भी हो जाता है, नो डाउट। तो आइए अब हम इस मॉडल को यहाँ से बुक से समझेंगे और फास्ट चलेंगे क्योंकि बहुत सारी चीजें आपने समझ ली हैं। जब आप इसको रीडिंग करेंगे ना, जब इसको रीडिंग करेंगे एंड I make sure कि आप रीड करें तो आपको कोई पार्ट मिस ना रहे, ऐसी कोई चीज ना रहे जो मैं वीडियो में छोड़ूं। तो इस चीज का मैं पूरा ध्यान रखती हूँ, आप उसकी फिक्र बिल्कुल मत कीजिए, मुझ पर छोड़ दीजिए। तो स्पीयरमैन, थॉर्नडाइक, थॉम्सन, थर्स्टन, ये वो थ्योरीज हैं जो हमने लास्ट वीडियो में कवर की थी, फोर्टीन्थ वीडियो में, जिनके बारे में हम बात कर चुके हैं। वो ज्यादातर इंटेलिजेंस के आइसोलेटिंग फैक्टर्स की बात करती हैं। आपने नोटिस किया था, आपको ध्यान होगा इन थ्योरीज में जब हम पढ़ रहे थे general factor, specific factor, multiple factor, लेकिन सब फैक्टर ही थे, प्रोसेस की कोई बात नहीं कर रहा था। कोई ये नहीं कह रहा था कि जो इंटेलिजेंट पर्सन के बिहेवियर को ऑब्जर्व करो, उसके एक्शंस को देखो, उसकी प्रोसेसिंग को देखो, ये बात कहीं नहीं हुई। तो इस तरीके से ये जो भी यहाँ पे बातें हुई इनको आगे ज्यादा फर्दर नहीं लिया गया। दास नेग्लेरी एंड किर्बी ने एक ऐसा थ्योरी बेस्ड डेवलप किया जो कि इंटेलिजेंस के मल्टी डायमेंशनल व्यू को देखता है। मैं यहाँ पे अपना पेन भी ऑन कर लेती हूँ साथ में। यहाँ पे मल्टी डायमेंशनल व्यू को देखता है इंटेलिजेंस के और इसमें काफी सारी चीजों को यूज करता है। क्या क्या चीजें यूज करता है, ये एक इंपॉर्टेंट बात है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। न्यूरोसाइकोलॉजी का यूज करता है, यानी कि अभी हम ये भी समझेंगे इस pass model में, बेसिक समझने के बाद हम ये भी समझेंगे कि pass model में हमारे जो जो प्रोसेसेस थे, क्या क्या थे, planning, attention, arousal and simultaneous and successive processing, ये हमारे ब्रेन के कौन कौन से पार्ट होते हैं जो इनको स्टिमुलेट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो ये भी हम पढ़ेंगे क्योंकि न्यूरोसाइकोलॉजी का इन्होंने यूज किया था, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग का यूज किया था। आपको याद है इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग पूरी, आप पूरा ब्लॉक कंप्लीट कर चुके हैं, unit वन टू थ्री उसमें कर चुके हैं। इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग क्या थी कि किस तरह से हमारे, हम कोई भी इंफॉर्मेशन जो रिसीव करते हैं वो कैसे प्रोसेस होती है, कैसे कैसे हमारे माइंड में पहुंचती है, ब्रेन में पहुंचती है, I am so sorry, brain में पहुंचती है, फिर हमारा माइंड उसे प्रोसेस करता है, उसके बाद वो चीजें स्टोरेज, स्टोरेज होती हैं, स्टोरेज के बाद हम उनको कभी रिकॉल भी कर लेते हैं। ये सब टॉपिक आप ब्लॉक वन में पढ़कर आए हैं इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग में। और ह्यूमन कॉग्निशन यानी कैसे हमारा, हमारा जो कॉग्निशन प्रोसेसेस होते हैं वो चलते हैं, इन सबको इंक्लूड किया गया था इस pass model में। This theory has four components, ये तो मैंने आपको बता ही दिया, आप जान ही चुके हैं, planning, attention, arousal, simultaneous and successive processing, right. अब मैं इस पिक्चर को थोड़ा जूम इन करूंगी क्योंकि मुझे आपको ये पिक्चर थोड़ा समझानी है, और समझाने के लिए मेरे ख्याल से पिक्चर तो क्लियरली आपको नजर आ ही रही होगी, right. I think this is enough. थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं। I hope this will be clear now. चलिए अब हम इस पिक्चर को समझेंगे कि ये पिक्चर क्या कह रही है हमसे, क्योंकि इसी का इलाबोरेशन आगे चल के है। तो एक बार मैं आपको ओवरव्यू करा देती हूँ। ओवरव्यू मैं ये कराने वाली हूँ कि सबसे पहले हम यहाँ पे बहुत सारी चीजें आप देख रहे हैं, इनपुट देख रहे हैं, ये आउटपुट देख रहे हैं, ये फर्स्ट फंक्शनल यूनिट देख रहे हैं, थर्ड फंक्शनल यूनिट देख रहे हैं और ये सेकंड फंक्शनल यूनिट देख रहे हैं। तो pass model की ये जो पिक्चर है, है तो बड़ी आसान, ज्यादातर आप ध्यान देंगे तो हमारी जो शुरुआत होती है वो इनपुट से होती है। इनपुट से हम चलेंगे, फर्स्ट की तरफ जाएंगे, फिर सेकंड की तरफ जाएंगे, फिर थर्ड की तरफ जाएंगे और आउटपुट, मतलब ऐसे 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 हमको ऐसे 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 चलना है, ठीक है। तो उसी सीक्वेंस में आपको चीजों को ध्यान रखना है। यहाँ इनपुट का मतलब होता है कि हम कोई भी इंफॉर्मेशन, अ, अपने एनवायरनमेंट से रिसीव करते हैं और उसके टुवर्ड्स अपना एक्शन परफॉर्म करते हैं। आप इंटेलिजेंट कब हैं? जब आप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं, कोई टास्क परफॉर्म कर रहे हैं, तो मतलब there is something which is existing, पहले से कुछ एग्जिस्ट कर रहा है जिसके टुवर्ड्स हमें रिएक्शन देना है, तो वो इनपुट की फॉर्म में हमारे पास आता है। अब हमारा फंक्शनल यूनिट पहला क्या होता है, मान लीजिए अचानक से आपको जोर से अपने डोर के बाहर कोई आवाज आई, तो अब आप क्या करेंगे, आप उठ के भाग के जाएंगे, फटाफट से डोर खोलेंगे। अगर आपके घर में ये सीन हुआ है, बाहर भी हुआ है तो भी आप भाग के जाएंगे ऑफकोर्स। तो अब आप जब डोर खोलेंगे तो यहाँ पे आप अटेंटिव हो गए। ये इनपुट क्या था, वो इंफॉर्मेशन जो एग्जिस्ट कर रही थी एनवायरनमेंट में। अब फर्स्ट फंक्शनल यूनिट क्या होगी, फंक्शनल यूनिट क्यों कह रहे हैं हम इसको, क्योंकि यहाँ से फंक्शनैलिटी स्टार्ट हो रही है, यहाँ से हमारी फंक्शनैलिटी स्टार्ट हो रही है। सब हमारा फंक्शनैलिटी क्या है, अराउज होना, अराउजल आ जाना या अटेंटिव हो जाना उस सिचुएशन के टुवर्ड, जो कि हमें तीन फॉर्म में ब्रेक हो जाता है, मेमोरी, कंसेप्चुअल, परसेप्चुअल। और ये हर जगह रहेगा, memory, conceptual, perceptual, memory, conceptual, perceptual. क्या है समझाऊंगी, समझते रहिए आराम से। ब्रेन स्टेम जो है, यहाँ पे ब्रेन स्टेम की बात क्यों हो रही है, क्योंकि ब्रेन स्टेम में ही हमारा पहला फंक्शनल यूनिट प्रोसेस होता है, राइट। ये भी आपको ध्यान रखना है कहाँ पे होता है। उसके बाद यहां से जब आप उसके टुवर्ड्स अराउजल हो जाएगा, टेंशन हो जाएगा, तो मेमोरी, कंसेप्ट और परसेप्शन, तीन चीजें यहाँ पे चलेंगी। मेमोरी फॉर्म होगी, मेमोरी मतलब आप उस चीज को माइंड में आपके आएगी, ये सब कुछ बहुत फास्ट होगा, इसमें इतना टाइम वेस्ट नहीं होगा आपका। आप एक कॉन्सेप्ट फॉर्म करेंगे, क्या हुआ होगा, जब डोर के बाहर से कोई आवाज आएगी तो आप किसी ना किसी चीज के बारे में सोचेंगे, कुछ परसेप्शन फॉर्म करेंगे, राइट, कोई कॉन्सेप्ट आपके माइंड में आएगा। तो ये तीन चीजें, और हर केस में होगा ये, ये आगे भी होगा, जब साइमल्टेनियस सक्सेसिव प्रोसेसिंग होगी तब भी ये होगा। ओके, अब क्या होगा, ये ब्रेन स्टेम में हो गया, मैंने आपको बता दिया। अब हम इससे आगे बढ़े, अब आते हैं हम सेकंड फंक्शनल यूनिट की तरफ, जो होती है हमारे occipital, parietal and temporal lobes में। ये लोब्स होती हैं हमारी, यहाँ पर होता है। अब ये क्या होती है लोब्स, फोर लोब्स होती है हमारी। ब्रेन वाले पार्ट में आप फर्स्ट यूनिट में पढ़ के आए हैं, और मैंने आपको ये भी बताया था कि जो हमारा, अम, मैंने आपको कुछ प्लेलिस्ट मार्क करी थी जहां से जाकर आप बेसिस ऑफ ह्यूमन बिहेवियर पढ़ सकते हैं। तो वहां पे ब्रेन के बारे में जितना साइकोलॉजी में रिक्वायर्ड है उतना आप पढ़ के आ सकते हैं। अगर आप बायोलॉजी के स्टूडेंट रहे हैं, आपका कोई भी, अ, बायोलॉजी से कुछ भी रिलेशन रहा है, पहले आपने थोड़ा बहुत पढ़ा है, तो फिर मुझे कुछ बताने की जरूरत ही नहीं है, आप बहुत अच्छे से समझते होंगे कि किस चीज़ के बारे में मैं बात कर रही हूँ। यहाँ पे आके जब हम अटेंटिव हो जाते हैं तो अब आपको क्या करना है, आपको एक्शन लेना है। अब आपको एक्शन लेना है कि क्या करा जाए। मान लीजिए कोई, अ, फ्लावर पॉट जो है, कोई गमला जो है आपकी छत से नीचे गिर गया। हम ऐसा वो, किसी इंसान के बारे में कुछ डिजास्टर बात नहीं करेंगे, किसी चीज के बारे में बात करेंगे। या कोई साइकिल खड़ी थी वो गिर गई, आपको तो बहुत तेज आवाज है, आपको लगा कुछ चीज टूट गई।
तो अब आप क्या करेंगे, अब आप, अब आप उसके टुवर्ड्स एक्शन लेंगे, कुछ भी जाके एक्शन लेंगे, वो साइमल्टेनियस भी हो सकता है और एक एक करके भी हो सकता है। जैसे अ, साइकिल मान लीजिए किसी चीज के ऊपर गिर गई तो आप पहले साइकिल को उठाएँगे फिर उस चीज को उठाएँगे, मतलब आपका सक्सेसिव भी हो सकता है सिचुएशन के हिसाब से, या फिर एक साथ भी आपको करना पड़ सकता है, दोनों हाथों से आप उसमें यूज करें, या किसी भी तरीके से सक्सेसिव और साइमल्टेनियस किसी भी वे में ये हो सकता है, राइट। तो यहाँ पर हम, अ, सेकंड फंक्शनल यूनिट जो है वो एक्टिवेट हो जाती है तुरंत इसके बाद, और सेकंड के बाद आगे हम बढ़ते हैं जो हमारी थर्ड फंक्शनल यूनिट आती है। अच्छा, यहाँ भी मेमोरी कंसेप्ट और कॉन्सेप्ट और परसेप्शन की बात हो रही है। तीनों चीजें जो है यहाँ पे, यहाँ पे भी वर्क करती हैं, ये हमेशा वर्क करेंगी। ये तीनों चीजें जो हैं, अ, क्रिएट होंगी ही होंगी, तभी हमारी सिचुएशन कंप्लीट होगी। यहाँ से अब हम यहाँ से यहाँ तक आ चुके हैं, अब हम आगे बढ़ेंगे फ्रंटल लोब में। ये जो हमारा फोर्थ लोब होता है, तीन लोब्स तो ये हो गए हमारे, चौथा फ्रंटल लोब जो होता है हमारा, यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा थर्ड फंक्शनल यूनिट जो कि प्लानिंग का होगा। अब हम ये सोचेंगे कि ये सब कुछ करने के बाद हम प्लानिंग करेंगे क्या? सोच दिमाग में आपकी चीज आ रही होगी कि भाई काम तो सारे हो गए लेकिन क्या प्लानिंग उसके बाद होगी? तो यही हमें समझना है यहाँ पे कि इस सिचुएशन में हो सकता है हम यहाँ से प्लानिंग की तरफ बढ़ जाएँ। अगर आप देख रहे होंगे ध्यान से तो ये एरो आपको नजर आ रहा है, ठीक है, और यहाँ से भी आपको थर्ड से भी इसकी तरफ को एक एरो नजर आ रहा है, राइट। तो ये भी हो सकता है कि हम अटेंशन अराउजल के बाद कोई एक्शन ना लें और पहले प्लानिंग की तरफ चले जाएँ, या फिर सेकंड से होते हुए हमने जो भी यहाँ पे एक्शन परफॉर्म किया या जो भी हमने सोचा मन में उसको और एक बेहतर प्लान, क्योंकि सिचुएशन हमेशा साइकिल गिरने वाली है, गमला गिरने वाली नहीं होगी। There can be a lot of examples of this, जो कि मैंने इसीलिए पहले pass model के वीडियोस में और बहुत डिटेलिंग में एक्सप्लेन किया है। तो मैं आपसे यही बोलूँगी कि प्लेलिस्ट में जाके जरूर एक बार pass model को और दोबारा से देखिएगा, तो वहाँ पे आपको और सिंप्लीफाइड वर्ड में समझ में आएगा। ये तो मैं पिक्चर एक्सप्लेन कर रही हूँ आपको। तो ये भी हो सकता है कि हमारी सिचुएशन ऐसी हो जिसमें हमें साइमल्टेनियस और सक्सेसिव कुछ करने की रिक्वायरमेंट है, but we are going for the planning part first, और उस प्लानिंग के बाद हम फिर उसमें कुछ अराउजल अटेंशन, ये साइकिल चलती रहेगी, ये साइकिल हमारी चलती रहेगी, क्योंकि आपने इस वीडियो के बिगिनिंग में ही पढ़ा था कि ये चीजें इंटरकनेक्टेड हैं। ऐसा नहीं है कि ये स्टेप स्टेप में चल रहा है कि इसके बाद ये हो गया तो अब ये इसके बाद हो नहीं सकता। सिचुएशन में हम कई बार अराउज भी होते हैं, कई बार हमारा अटेंशन जो है वो, अ, अवेक होता है कि अरे ये चीज ऐसी रह गई। तो ये सारी चीजें जो भी सिस्टम है हमारा वो साथ-साथ चलता है, ओके। तो इसीलिए आप देख रहे हैं कि एरो सबकी तरफ बने हुए हैं। आप ये देख रहे हैं कि इधर फर्स्ट फंक्शनल यूनिट थर्ड की तरफ भी बना है, थर्ड से फर्स्ट की तरफ भी बना है, ये सब एरो चल रहे हैं। तो अब मैं उसके बाद हमारा आउटपुट पे आते हैं, जिसमें, जिससे कि हमें मालूम चलता है कि फाइनल, अभी कहीं तो हम जाके फाइनल भी होंगे ना, हमारी सिचुएशन का कहीं एंड तो होगा, हम गोल गोल तो नहीं घूमते रहेंगे। तो वो जो आउटपुट की तरफ हम पहुँचेंगे एंड में, वो इसका एंड हो जाएगा। लेकिन इस पिक्चर को एक्सप्लेन करने के बाद अब मैं आपको यहाँ के डिटेलिंग पर ले चलती हूँ। यहाँ यहीं से आपको नजर आ जाएगा, यहीं से आपको नजर आ जाएगा कि अब हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो, अ, आइए अब हम इसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। क्या है ये सब?
ओके, तो पास थ्योरी में ये कहा गया है कि different, uh, information processing, neuropsychology, cognitive psychology को इसमें यूज किया गया है थ्योरेटिकल फाउंडेशन बनाने के लिए। और Luria divided human cognitive process into three primary functional unit. जो आप ऊपर देख रहे थे वो तीनों फंक्शनल यूनिट का क्या-क्या काम है। Maintaining appropriate cortical arousal and attention to allow for adequate vigilance and discrimination. हमें क्या डिस्क्रिमिनेट करना है कि कोई भी जो स्टिमुलाई है और जो प्राइमरी फंक्शन है हमारी फर्स्ट यूनिट का, उनके बीच में क्या रिएक्शन एक्शन आ रहा है, मतलब किस, कितना अटेंशन रिक्वायर्ड है। कई बार किसी कोई बात आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है तो आप दोबारा से उसको रिप्ले करते हैं, वीडियो को बार-बार रिप्ले करते हैं, या उस पर और नोट्स जाके सर्च करते हैं, या आप उसके बारे में और डिटेलिंग करने लगते हैं। क्यों? क्योंकि वो एडिक्वेट इन्फॉर्मेशन नहीं होती है, एडिक्वेट विजिलेंस नहीं होता है। तो हमें कितना रिक्वायर्ड है ये अंडरस्टैंड करते हुए ही हम आगे बढ़ेंगे। Second unit is responsible for obtaining, elaborating upon and storing information using successive and simultaneous processes. हम क्या करते हैं, अपने माइंड में बहुत सारी चीजों को प्लान करेंगे, जहां पर हम डेटा को ऑब्टेन करेंगे, उसको एलैबोरेट करेंगे और उस रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन को सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि स्टोर कर लेंगे, जिससे कि हम ये प्रोसेसेस कंप्लीट कर पाएं। Third functional unit is responsible for programming as well as the regulation and control of mental activity, जिसको हम एग्जीक्यूटिव फंक्शनिंग कहते हैं। एग्जीक्यूटिव फंक्शनिंग कहते हैं प्लानिंग को। Planning, self monitoring and structuring of cognitive activities are provided by this functional unit. इस प्लानिंग वाले पार्ट में हमारा जो ब्रेन है, हमारा जो माइंड है, वो हमारे कंट्रोल में रहता है। ब्रेन तो कंट्रोल में नहीं रह सकता हमारे, माइंड हमारे कंट्रोल में रहता है कि हम अपने एक्शंस को इस तरह से परफॉर्म करें कि जो हमारा पूरा प्रोसेस है वो एक, अ, साइकिल में घूमता ना रहे, एक एंड की तरफ पहुंच जाए। To elaborate further, the first functional unit attention arousal is located in the brain stem. ये बात कर ली थी हमने। रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम, आरएएस जिसे कहते हैं। रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम के बारे में एक इंटरेस्टिंग बात ये भी है, आरएएस जिसको हम बोलते हैं, कि ये हमारा तब एक्टिवेट हो जाता है जब भी हम किसी चीज के टुवर्ड्स अपना इंटरेस्ट दिखाते हैं। जैसे मान लीजिए आप कोई लेवेंडर कलर की ड्रेस लेना चाहते हैं, तो आप क्या है आपके, आप जब आप उसके बारे में सोचते हैं, आप उसकी तरफ अटेंशन पे करते हैं, तो आपका R A T, R A S जो होता है, रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम, एक्टिवेट हो जाता है। अब क्या होगा, अब आप रास्ते में चलेंगे ना, अब आपको लेवेंडर ड्रेसेस दिखने लगेंगे, मतलब नॉट एग्जैक्टली जो आपको चाहिए, बट आपको कुछ ना कुछ ऐसा दिखेगा जिसमें वो कलर होगा। अब आपको ऐसा लगेगा कि अरे मैं इसके बारे में सोच रहा था, देखो ये मुझे नजर आना शुरू हो गया। आपने इंटेंशनली कुछ नहीं किया, ये आपके रेटिकुलर एक्टिवेटिंग सिस्टम की वजह से हो रहा है, जो आपका फोकस उस तरफ ले जा रहा है, आपका अटेंशन उस तरफ लेके जा रहा है, है ना इंटरेस्टिंग बात। तो, अ, यहाँ पे this unit provides the brain with the appropriate level of arousal, वही बात है, बार बार हम बात कर रहे हैं, जहाँ पे हमें डायरेक्टिव एंड सेलेक्टिव अटेंशन की जरूरत होती है। मैंने आपसे कहा था कि हो तो बहुत कुछ रहा है दुनिया में, पर क्या सब कुछ हमें देखना है? नहीं, तो हमें वही चाहिए जो हमें चाहिए, simple.
Attentional processes are engaged with the when a multidimensional stimulus array is represented to the subject. Attention process कब होते हैं, कैसे हो जाता है अटेंशन? जब कोई चीज हमारा ध्यान खींचने वाली होती है, कोई चीज बहुत इंटरेस्टिंग होती है, हमारी जरूरत के मुताबिक होती है, या फिर कुछ ऐसा डिजास्टर हो रहा है जिसकी तरफ हमें ध्यान देना पड़ जाता है, तो अटेंशनल प्रोसेसेस वो होते हैं जो हमारा अटेंशन अपनी तरफ खींच लेते हैं। इसमें हम ज्यादातर सेलेक्टिव अटेंशन की बात करते हैं। और सेलेक्टिव अटेंशन क्या होता है? जब out of a lot of things हम किसी ऐसी चीज को चूज करते हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो सेलेक्टिव अटेंशन हो जाता है। सेकेंड फंक्शनल यूनिट की बात करें, two basic form of integrative activity of the cerebral cortex, ये तो हमने बात ही कर ली थी। यहाँ पर जो रिसीविंग और एनालाइजिंग और इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए जरूरी होती हैं। Simultaneous processing is associated with the occipital parietal areas of the brain. और साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग में हम करते क्या हैं, एक कई चीजों को एक साथ करना, कई चीजों को जब हम एक साथ करते हैं तब हम उसको साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग बोलते हैं। और सक्सेसिव प्रोसेसिंग तब होती है जब हम, जो कि फ्रंटो टेम्पोरल एरिया से कनेक्टेड है ब्रेन के, और सक्सेसिव प्रोसेसिंग तब होती है जब हम एक के बाद किसी एक चीज को करते हैं। जैसे कि आप अगर किसी स्टूडेंट को, अगर किसी स्टूडेंट को टेबल लर्न कराना चाहते हैं तो आप एक एक करके चलेंगे, टू का टेबल, फिर थ्री का टेबल, फोर का टेबल, है ना, एक एक करके चलेंगे। आप नाइन से स्टार्ट करके फिर जंप नहीं कर सकते। या अगर आप कुकिंग का प्रोसेस कर रहे हैं तो कुकिंग में साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग होती है, आपको साइमल्टेनियसली ध्यान देना होता है कि आपको टेम्परेचर इंक्रीज करना है या घटाना है, बढ़ाना है, फिर मसाले जो हैं, स्पाइसेस जो हैं, उनका कैसा हिसाब किताब रखना है, कई चीजें साथ साथ चलती हैं। आप यहाँ पे आप जब मसाले को कुक कर रहे हैं तो आप वेजिटेबल्स कट कर सकते हैं, तो आपकी जो कुकिंग का प्रोसेस है वो साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग का एग्जाम्पल हो जाएगा। और सक्सेसिव में हमेशा वो चीजें आएंगी जो एक के बाद एक आएंगी। जैसे अगर आप बच्चे को स्टेटमेंट्स बनाना सिखा रहे हैं तो उसके लिए बहुत जरूरी है कि आप अल्फाबेट्स बता चुके हो, वर्ब्स बता चुके हो, नाउन बता चुके हो, बहुत सारी चीजें, तो ये सक्सेसिव प्रोसेसिंग हो जाती है। थर्ड फंक्शनल यूनिट होती है वो हमारे प्रीफ्रंटल डिवीजन में लोकेटेड होती है, और इसको ये कहते हैं कि the frontal lobe synthesize the information about the outside world and the means whereby the behaviour of the organism is regulated. हम इसके थ्रू ही जानते हैं, प्लानिंग के थ्रू हमें पता चलता है कि किस तरीके से पर्सन का जो बिहेवियर है वो निकल कर आएगा। कोई भी पर्सन अपनी प्लानिंग के थ्रू ऑब्जर्व किया जाता है। Other activities of the third functional unit includes regulation of voluntary activity, impulse control and various linguistic skills such as spontaneous conversation. Third functional unit जो होती है वो हम बहुत सारे कॉमन ह्यूमन के कॉम्प्लेक्स बिहेवियर के बारे में, पर्सनैलिटी के बारे में और कॉन्शियसनेस के बारे में बताती है। ये जो चारों प्रोसेसेस है pass model के, ये दास, नेग्लायरी एंड किर्बी दोबारा नाम आ रहा है, इन्होंने डिफाइन किए थे, जिनको हम आपको कई बार डिफाइन कर चुके हैं आज के इस वीडियो में। और इन ये जो चारों हैं ये मिलके एक इंटेलिजेंस के प्रोसेस को रीड करने में, स्टडी करने में बहुत हेल्प करते हैं और इसी की हेल्प से हमें पता भी चल पाता है कि कोई, कोई पर्सन अपने एक्शन में कितना इंटेलिजेंट है। बहुत सारी बातें यहाँ पे दी गई हैं जो कि प्लानिंग और अटेंशन और अराउजल से बार-बार वही चीजें जुड़ के आ रही हैं। देखिए अगर आप इसको रीड करेंगे ना तो आप समझ जाएँगे, है ना। अ, planning is clearly associated with the frontal lobe, specially the prefrontal cortex. अब और डिटेल में यहाँ पे माइन्यूट में चले गए हैं। आपको जो लिखना है उसके हिसाब से मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी। मैंने आपको पहले ही बोला था कि कुछ बचेगा नहीं ऐसा जो आपको मिस हो जाए। यहाँ पे अटेंशन अराउजल कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है पास थ्योरी में। Arousal keeps the person alert. यही बातें हैं जो बार-बार, अ, आ रही हैं अलग-अलग तरीके से कि ये हमारे ब्रेन स्टेम की एक्टिविटी से कनेक्टेड होता है। हम पिक्चर में ब्रेन स्टेम आपको एक्सप्लेन मैं पहले ही कर चुकी हूँ, सेरेब्रल कॉर्टेक्स के लोअर पार्ट से, और ये इस तरीके से यहाँ पे इसका बायोलॉजिकल फंक्शनिंग होती है। फिर हम साइमल्टेनियस पे आ चुके हैं। साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग क्या होती है? ऑसिपिटल एंड पैरेटल लोब से कनेक्टेड होती है। Successive processing frontal temporal lobe से कनेक्टेड होती है। अब नॉलेज बेस क्या होता है? अगर आपने ये पिक्चर को देखा था तो एक चीज को मैंने आपको एक्सप्लेन नहीं किया था, विच इज नॉलेज बेस। अब मैं वापस को आपको ले आती हूँ इस पिक्चर के पास में। देखिए यहाँ पे नॉलेज बेस दोनों तरफ लिखा हुआ है, लिखा हुआ है ना। तो अब मैं आपको ये समझा दूं, यहाँ पे इसके बारे में भी बात हो रही है। हम यहाँ तक आ चुके थे। Knowledge base is an integral component of the pass model and therefore all processes are embedded with this dimension. Knowledge जो बेस है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Uh, the base of knowledge included in the pass model is intended to represent all information obtained from the cultural and social background of the individual because this determines the form of mental activity. Knowledge base, uh, बहुत जरूरी है क्योंकि जैसी नॉलेज होती है पर्सन उसी के हिसाब से एक्शन करेगा, उसका अराउजल भी उतना ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा, उसकी प्लानिंग भी उतनी इंपॉर्टेंट हो जाएगी, उसकी प्रोसेसिंग भी उसी हिसाब से चलेगी। तो नॉलेज बेस का मतलब ये हो गया कि किसी भी सिचुएशन के बारे में जब हम रिएक्शन देते हैं, जैसे अगर मैं एग्जांपल ले लूं यहाँ पे, मान लीजिए आपको ट्रेडिंग की कोई नॉलेज नहीं है, राइट। अब ट्रेडिंग के बारे में कुछ बड़ी-बड़ी दो तीन लोग बैठ के बातें कर रहे हैं कि अच्छा ऐसा होने वाला है इस मार्केट में, इतना, अ, ये डाउन चला गया, आपको उससे फर्क पड़ेगा? आपको कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा क्योंकि आपको उसकी नॉलेज नहीं है, तो वो चीज़ आपका अटेंशन ड्रॉ नहीं कर पाएगी। तो नॉलेज बेस होना बहुत जरूरी है क्योंकि नॉलेज की वजह से ही हमारी और भी चीजें निकल कर आती है, लैंग्वेज निकल कर आती है, जनरलाइजेशन निकल कर आता है, एक्सपीरियंस को एनकोड करना हम सीखते हैं। और फाइनल कंपोनेंट है pass model का आउटपुट और एक्शन और बिहेवियर। जिस आउटपुट की मैंने पिक्चर में आपको बात की थी उसके बारे में यहाँ पे बात हो रही है। It is suggested that both simultaneous and successive process must be used in the process of cognitive task. Uh, किसी भी कॉग्निटिव टास्क में हम बेस्ड ऑन द रिक्वायरमेंट दोनों ही मेथड्स यूज होते हैं। The PAS theory of intelligence has given us test to measure intelligence as a set of cognitive processes, discusses what the major processes are and Guides us in the remediation of processing difficulties. Important बात है ये, इसको आपको यहाँ से अपना नोट करना है कि आपको ध्यान में रखना है, इस वाले पार्ट को आप अपने आंसर में यूज करेंगे। कॉग्निशन क्या होता है, कॉग्निशन के बारे में यहाँ पे क्यों बात हो रही है, क्योंकि कॉग्निशन के प्रोसेस को भी इन्वॉल्व किया जाता है। कॉग्निशन तो आप कई बार पढ़ के आए हैं, पहले मैंने बहुत एक्सप्लेन किया है अपने प्रीवियस वीडियोज में। कॉग्निशन एक ऐसा डायनामिक प्रोसेस होता है जो कि किसी भी इंडिविजुअल के नॉलेज बेस को जोड़ता है। आपको नॉलेज होगी उस हिसाब से आपका कॉग्निशन चलेगा, रिस्पॉन्ड करेंगे एक्सपीरियंसेस को और डेवलपमेंटल वेरिएशंस को भी आप इसमें कंसीडर करेंगे, राइट। तो कॉग्निशन के प्रोसेस में बहुत सारी मेंटल एक्टिविटीज होती हैं और जब हमारा कॉग्निशन का प्रोसेस अच्छे से होगा ना, तब वहाँ पर pass model हमारे इंटेलिजेंस के प्रोसेस को भी रीड करने में बहुत अच्छे से वर्क कर पाएगा। यानी कोई भी अगर हमने टेस्ट, यानी अगर मैं सी एस की बात करूँ, कॉग्निटिव असेसमेंट सिस्टम, वो अप्लाई किया है तो पहले नॉलेज बेस भी जरूरी है, नॉलेज बेस जरूरी है, हमारे डिफरेंट जो कॉग्निटिव एक्शंस हैं वो जरूरी है। Taking the lead of, uh, Das and by using the, uh, multivariate techniques of cluster analysis, इन्होंने काफी सारे और चीजों की, uh, टेस्ट क्रिएट किए थे, जिसमें कि कॉग्निटिव असेसमेंट सिस्टम की मैं बात करूँगी कि कॉग्निटिव असेसमेंट सिस्टम क्या होता है। C S who were co administered the Woodwick Johnson test of achievement revised, ये इस तरीके से किया गया था। एक बार मैं आपको यहाँ लेके आती हूँ, यहाँ पे आ जाइए आप मेरे साथ। तो यहाँ पे, अ, इस स्लाइड में मैंने यहाँ पे इसको एक्सप्लेन किया हुआ है। कॉग्निटिव, जस्ट मुझे फिर से ओपन करना पड़ेगा। क्लास ट्वेल्थ के ये वीडियोस मैंने बनाए हैं, वहाँ पर इन चीज़ों को यूज़ किया है, आपको दिखा देती हूँ जल्दी से मैं आपको। ये देखिए, इसकी बात हम कर रहे थे, ऐसा individually administered battery measuring planning attention simultaneous successive processing, इसके अंदर 14 सब टेस्ट होते हैं और जो इन सारी चीज़ों के लिए वर्क करते हैं। ओके, अ, इसके अलावा यहाँ पे neuro, uh, psychological information processing and cognitive psychological research करने के लिए इस चीज़ पर बेस्ड हैं, ये बनाए गए हैं। और काफ़ी कुछ है इसके बारे में कि सी एस का किस तरह से यूज होता है। PAS scale represent the child's cognitive functioning, बच्चों के ऊपर अप्लाई होते हैं, तो छोटे बच्चों से लेकर 18 इयर्स तक के स्टूडेंट्स के ऊपर इसको हम अप्लाई करते हैं और बेसिकली बच्चों के लिए ही ये बने हैं और ये, अ, किसी भी एबिलिटी और अचीवमेंट को निकालने के लिए भी यूज होते हैं। इसीलिए शुरू में कहा गया था ये क्लिनिकल सेटिंग्स में और एजुकेशनल सेटिंग्स में काफी यूज होते हैं। इसके अंदर वर्बल, वर्बल और नॉन वर्बल टेस्ट होते हैं और जब वर्बल टेस्ट की बात होगी तो लैंग्वेज इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसीलिए हमने कहा था कि नॉलेज बेस होना जरूरी है। भाई वर्बल होने के लिए तो नॉलेज भी तो होनी चाहिए, वरना पर्सन कोई वर्बल टेस्ट कैसे देगा। और ये, अ, ऐसे बच्चों के लिए जो 5 से 18 इयर्स के होते हैं उनके लिए यूज होता है। It can be used as individualised assessment tool और in the determination of, uh, discrepancies eligibility, इस तरीके से ये होते हैं। ठीक है, तो ये सब भी आपको पढ़ना है, इस, ये सारा कंटेंट भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊँगी, डोंट वरी। हम थे यहाँ पर, राइट। तो इसके बारे में हम बात कर रहे थे कि कॉग्निटिव असेसमेंट सिस्टम क्या होता है।
जिसको आपने वहां से समझ ही लिया है कि ये क्या है। Critical appraisal of PAS theory की अगर हम बात करें तो पास थ्योरी ने, uh, has provided a novel approach to assess intelligence. PAS theory के बारे में अगर हम बात करें तो अच्छा है, इसकी इसके बारे में काफी सारी चीजें अच्छी हैं कि जो भी टेस्ट है इंटेलिजेंस के वो एक कॉग्निटिव एस्पेक्ट को टैप करते हैं अंडरस्टैंड करने के लिए और, uh, काफी करीब तक पहुंच जाते हैं जब इंटेलिजेंस को यहाँ पे मेजर किया जाता है, कैलकुलेटिव वे में मेजर किया जाता है, क्योंकि जब असेसमेंट टेस्ट होगा तो रीडिंग्स होंगी, तो कैलकुलेशंस होंगी, तो न्यूमेरिकल वैल्यूज में हमको हमारी, अ, सिचुएशंस जो है वो आंसर्स की फॉर्म में मिलती हैं। और इसका एक कॉग्निटिव असेसमेंट, अ, जो सिस्टम यानी सी ए एस जो बनी है बैटरी, वो इसका एक बहुत, अ, बड़ा अच्छा प्रोडक्ट है जो इसी की वजह से निकल कर आया है pass model से। C S has four sub scales जिनको हम, अ, पास कहते हैं and the test items are specially design to assess the testee proficiency. काफी कुछ आप इसके बारे में लिख सकते हैं, जिसकी ज्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। तो आज के वीडियो में आपने pass model को ही अंडरस्टैंड किया है और इसके साथ-साथ हमने इस यूनिट को कंप्लीट कर लिया है। फिफ्टींथ ये वीडियो था, सिक्सटींथ वीडियो में हम सेकंड यूनिट की तरफ पहुंच जाएंगे और, अ, यूनिट एंड क्वेश्चंस में से आप देखिएगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन हैं। यूनिट एंड में से तो सारे ही यूनिट के क्वेश्चन हो जाते हैं, लेकिन अगर स्पेशली इस टॉपिक की बात करें तो pass model पे एक अच्छा लॉन्ग क्वेश्चन तैयार होगा और काफी कंटेंट आपकी बुक में दिया हुआ है, आप इन स्लाइड्स का भी यूज कर सकते हैं और ये सारी चीजें मैं आपको प्रोवाइड करा रही हूँ ग्रुप पे। कैसा लगा आज का वीडियो जरूर बताइएगा। वीडियो थोड़ा लंबा था क्योंकि एक्सप्लेन बहुत अच्छे से मुझे करना था आपको ये वाला पार्ट, लेकिन आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो if you have found it useful then please press the like button and also subscribe to the channel अगर आपने अभी तक नहीं किया है। And I will see you soon in the next video. Till then take very good care of yourself. Bye bye.